प्रिस्मिल्ला रभ्माजराहीम अस्सलाम अलेकूम वेलकम बैक तो मैट्स लेसंड ये टीचर्स आज हम नमबर सेवंटीन का डे नमबर टू प्रक्टिस करें हैं तो हमेशा की तरह डे नमबर टू के लेसंग को स्टार्ट करने से पहले जो हम ब्रेंस्टॉमिंग की वाम स्कॉंसस लेके उतना ये च्छा चुह है वो नमबर का चॉंसर पिल्ट होगा। वीज पूस पॉस पॉस ज विडियो एंड रिवाइस all the previous activities. So let's go on and see if the children can recognize तो बच्छ च्रीन पर कॉंसा नमबर है? This is the number 13. Oh no. Is this 13? It's not 13. But why is it not 13? Because there is no 3 there. and the number seven says it's the number seventeen जी हाँ टीचर जब आप उनको different इस तरह गेम की शक्रमन के साथ करेंगे तो वो जादा अच्छ हैंगे जोगे क्योंकि ये एक nature है human being की कि हम गलती को जल्दी से पकड़ने की बाद उसको correct करने की कोशिश करते हैं तो अगर आप बच्चों को कुछ उनके जानने के बाद किसी किसम की गलत information देंगी तो वो खुद आपको correct करेंगे but don't do this activity when you're teaching something new अगर आप कुछ नया पढ़ा रहे हैं और उसी को गलत से start करेंगे तो definitely उनकिसका मतब है कि उनकी recognition ही गलत बन रही है तो जब वो आपको यकीन हो जाए कि recognition हो गई है इन्होंने पिछली activity में आपको 17 insure कर दिया है तो फिर आप इनसे ऐसी juggling किसम की ऐसी confusion वाली activities करें और फिर insure करें कि number बच्चों को पैचाना गया है और वो identify कर सकते हैं so there are activities in the book as usual some counting, some identification, some talking these are candies, are candies healthy or unhealthy food ये बच्चे आपको बताएंगे कि हमने पहले इससे पर बहुत सारी बात चीद की है कि candies काना जो है वो कभी कभी तो सही है लेकिन ज़्यादा candies काने से दान भी खराब होते हैं और हो सकता है class में से बच्चे हो जिनके दान्त काले काले हो उनको पीडा का रहा हो तो आपने बच्चे अपने दान्तों की सफाई का ख्याल रखना है candies को count करना है teachers, candies के बारे में discussion करने के बाद इनको writing का टास दें आज इन्होंने number 17 को listening, speaking, reading के बाद writing तक लेके जाना है and then we will be able to see कि बच्चों ने 11 से लेके 17 तक के numbers की recognition कर लही है so आपकी असानी के लिए suggestion के तौर पे activity in the description box में दीगी है worksheet कि आप use कर सकते है this is totally up to you this is an idea and a suggestion from my side make sure if you are making any changes तो वो changes आपके बच्चों के लिए suitable हो और उनकी learning में किसी की संथ का कोई problem ना हो until next lesson take care Allah Hafiz